और इस वक्त बड़ी खबर आ रही है, बड़ी खबर इस वक्त की जेल मंत्री RANJEET_SINGH_CHAUTALA का बड़ा बयान। RAM RAHIM और हनीप्रीत की मुलाकात पर जेल मंत्री बोले हैं, इस वक्त की बड़ी खबर, कानून के मुताबिक फैसला लिया जाएगा। ये जेल मंत्री ने बयान दिया है कि कानून के मुताबिक फैसला लिया जाएगा, ये गृह मंत्री के विभाग का मामला है। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें जो कि HARYANA से आ रही है। उन्होंने कहा है कि मुझसे जो रिपोर्ट मांगेगी वो भेज दी जाएगी। गृह मंत्री अनिल विज के साथ चर्चा भी की जाएगी, जो रिपोर्ट मांगी जाएगी वो भेजी जाएगी। मुलाकात के बाद बिन भेदभाव फैसला लिया जाएगा।
हम कुछ भी कहेंगे, मैं तो जेल मिनिस्टर में से जो मांगेंगे मैं नोट पुटअप कर दूंगा। अल्टीमेटली होम मिनिस्टर का मामला है, इसमें तय करके होगा। एक ना वो अकेले कर सकते ना मैं कर सकता। जब ऐसी कोई स्थिति आएगी तो हम डिस्कस कर लेंगे, जो कानून में जो है उसी हिसाब से हम करेंगे, ना किसी का फेवर होगा ना गलत करेंगे।
तो कानून, अ, जैसा कहेगी वैसा ही किया जाएगा, साफ कहा है। और ये भी कहा है कि गृह मंत्री विज के साथ चर्चा भी की जाएगी। और इस वक्त बड़ी खबर आपको बता दें, उन्होंने साथ साथ ये भी कहा है कि मुलाकात के बाद बिन भेदभाव के फैसला लिया जाएगा। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता नंद सेठी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नंद, जिस तरीके से जेल मंत्री ने अभी बयान दिया है कि कानून के मुताबिक ही फैसला लिया जाएगा, और क्या कुछ अपडेट्स हैं आपके पास?
जी बिल्कुल, जब सवाल किया गया कि हनीप्रीत के वकील ने भी जो गृह मंत्री हैं अनिल विज उनसे मुलाकात की थी और उसी को लेकर उन्होंने मांग की थी कि हनीप्रीत की मुलाकात जो है डेरा चीफ से होनी चाहिए और जेल मैनुअल के अनुसार होनी चाहिए और ये उनका हक भी है। तो उसी बात को लेकर ही जो जेल मंत्री हैं चौधरी रणजीत सिंह, उनसे सवाल किया गया था। उनका ये कहना है कि जो भी उनके पास फाइल आएगी उस पर जो भी कमेंट्स होंगे कानून अनुसार जो भी मुलाकात के नियम हैं उन, उनके अनुसार ही उनको इजाजत दी जाएगी। और लेकिन इस मामले में उनकी अनिल विज से बात भी हुई है, चर्चा भी हुई है इसको लेकर, और क्योंकि मामला गृह मंत्रालय से है और इसके बाद जो भी कानून के अनुसार उन्हें इजाजत मिलेगी उसी अनुसार ही आगे उनको मिलने की इजाजत मिल सकती है। जी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर तमाम जानकारी के लिए। तो बता दें कि जेल मंत्री ने कहा है कि जैसा कानून कहेगा वैसा ही किया जाएगा और गृह मंत्री के साथ मुलाकात की जाएगी और उसके बाद फैसला लिया जाएगा और जैसा मुझे रिपोर्ट भेजने के लिए कहा जाएगा वैसा मैं रिपोर्ट बनाकर भेज दूंगा। वहीं उन्होंने ये भी कहा है कि कानून के मुताबिक हम चलेंगे और गृह मंत्री के साथ MEETING की जाएगी, उसके बाद ही किया जाएगा। तो बता दें कि उन्होंने कहा है कि ये गृह मंत्री के विभाग का मामला है, मुझसे जो भी रिपोर्ट मांगी जाएगी वो भेज दी जाएगी। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि गृह मंत्री अनिल विज के साथ चर्चा की जाएगी। और ये भी कहा है कि बिना भेदभाव के मुलाकात के बाद ये फैसला लिया जाएगा। जेल मंत्री RANJEET_SINGH_CHAUTALA का बड़ा बयान है और नए तेवर के साथ उन्होंने ये बयान दिया है और साफ कहा है RAM RAHIM और हनीप्रीत की मुलाकात पर कि कानून के मुताबिक ही फैसला लिया जाएगा। गृह मंत्री अनिल विज के साथ मुलाकात की जाएगी, जैसी रिपोर्ट मुझसे चाहेंगे, जो रिपोर्ट मुझसे मांगी जाएगी वो बनाकर भेजी जाएगी। तो बता दें कि जेल मंत्री का कहना है कि मुझसे जो रिपोर्ट मांगी जाएगी वो बनाकर भेजी जाएगी। गृह मंत्री अनिल विज के साथ चर्चा की जाएगी, मुलाकात की जाएगी और उसके बाद बिना किसी भेदभाव के इस पूरे मामले पर फैसला लिया जाएगा। तो बता दें कि RAM RAHIM और हनीप्रीत की मुलाकात को लेकर ये खबर आ रही है, जहां जेल मंत्री ने अपना बयान दिया है और कहा है कि ये गृह मंत्री के विभाग का मामला है और इसलिए पहले अनिल विज के साथ मुलाकात की जाएगी, मुझसे जो रिपोर्ट मांगी जाएगी वो भेजी जाएगी और गृह मंत्री अनिल विज के साथ चर्चा की जाएगी, जिसके बाद बिना किसी भेदभाव के इस मुलाकात के बाद फैसला लिया जाएगा। तो बता दें कि RAM RAHIM और हनीप्रीत की मुलाकात को लेकर जेल मंत्री रणजीत चौटा-, चौटाला का ये बयान आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि ये गृह मंत्री के विभाग का मामला है, पहले अनिल विज के साथ मुलाकात की जाएगी, मुझसे जो भी रिपोर्ट तलब की जाएगी, जो भी रिपोर्ट मांगी जाएगी वो यहां से भेजी जाएगी, गृह मंत्री अनिल विज के साथ चर्चा की जाएगी, मुलाकात की जाएगी और उसके बाद बिना किसी भेदभाव के इस पूरे मामले पर फैसला लिया जाएगा।
हम कुछ कहेंगे।